सबसे ज़्यादा प्रोटीन कौन सी दाल में होता है? प्रोटीन युक्त डाइट का सेवन करने से शरीर को कई लाभ होते हैं। यह मसल्स ग्रोथ से लेकर वज़न को कम करने तक में लाभकारी होते हैं। इसलिए कई जिम जाने वाले लोग प्रोटीन युक्त डाइट लेते हैं। हालाँकि अधिकतर लोग चिकन, अंडे जैसी चीज़ों का ही प्रोटीन से भरपूर मानते हैं। हालाँकि ऐसा नहीं है। चिकन, अंडे या अन्य नॉन वेजिटेरियन फूड्स के अलावा भी कई तरह की दाल और सब्जियाँ भी प्रोटीन से भरपूर होती हैं। अगर आप प्रोटीन युक्त आहार लेना चाहते हैं तो कुछ हेल्दी दालों का सेवन आप अपने आहार में शामिल कर सकते हैं। हमारे आसपास ऐसी कई दालें मौजूद हैं जिसमें हाई प्रोटीन होता है। आज हम इस वीडियो के ज़रिए आपको हाई प्रोटीन युक्त दालों के बारे में बताएंगे। तो आइए जानते हैं सबसे ज़्यादा प्रोटीन कौन सी दाल में होता है। जी हाँ, मसूर की दाल। मसूर की दाल प्रोटीन से भरपूर होती है। 100 ग्राम पकी हुई मसूर की दाल में करीब 9 ग्राम प्रोटीन होता है। इसके अलावा इस दाल में कई अन्य तरह के पोषक तत्व जैसे कि एमिनो एसिड, आयरन, पोटेशियम और कई तरह के एंटीऑक्सीडेंट भरपूर रूप से मौजूद होते हैं। यह दाल सबसे अच्छा हेल्दी ऑप्शन है प्रोटीन के लिए। कई भारतीय घरों में तो डिलीवरी के बाद भी माँ को मसूर की दाल पीने की सलाह दी जाती है, तो मसूर की दाल अच्छी होती है। नंबर दो, अरहर की दाल। जी हाँ, अरहर की दाल का भी इस्तेमाल भारतीय घरों में काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होता है। इस दाल में भी प्रोटीन की अधिक मात्रा होती है, जिसका सेवन आप बेहतरीन प्रोटीन विकल्प के रूप में कर सकते हैं। 100 ग्राम पकी हुई दाल अरहर की दाल में करीब 5 ग्राम प्रोटीन होता है। इसके साथ ही इसमें अन्य पोषक तत्व जैसे कि calcium, potassium, vitamin A, vitamin C, sugar, fibre इत्यादि भरपूर मात्रा में होते हैं। और मूंग की दाल। मूंग की दाल भी प्रोटीन से भरपूर दाल है। इस दाल का सेवन करने से आपके शरीर में भरपूर रूप से प्रोटीन प्राप्त होता है। 100 ग्राम मूंग की दाल में करीब 9 ग्राम प्रोटीन होता है। इसके साथ ही यह आयरन से भी भरपूर होता है। कई महिलाओं को तो प्रेगनेंसी के दौरान और डिलीवरी के बाद मूंग का दाल सेवन करने की सलाह दी जाती है। इसके अलावा इसमें केले की तरह पोटेशियम की भी भरपूर रूप से मात्रा होती है। उड़द की दाल। जी हाँ, काली उड़द की दाल यह भी प्रोटीन का सबसे बेहतर स्रोत है। माना जाता है कि 100 ग्राम पके हुए उड़द की दाल में करीब 25 ग्राम प्रोटीन होता है। ऐसे में अगर आप प्रोटीन युक्त दाल का सेवन करना चाहते हैं तो यह आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। हालाँकि ध्यान रहे कि कुछ लोगों को यह दाल बाकी दालों की अपेक्षा, इसलिए इस दाल का सेवन करने की सलाह नहीं दी जाती है, क्योंकि उड़द की दाल से क्या होता है, कई लोगों को गैस्ट्रिक प्रॉब्लम हो सकती है। हालाँकि ध्यान रहे, कुछ लोगों को यह दाल बादी कर सकती है, इसलिए इस दाल का सेवन करने से पहले एक्सपर्ट से सलाह ज़रूर लें। राजमा, जी हाँ, प्रोटीन युक्त दालों में राजमा को भी शामिल किया जा सकता है। 100 ग्राम राजमे में करीब 7 ग्राम प्रोटीन होता है। इसके साथ ही इसमें कई अन्य पोषक तत्व भी मौजूद होते हैं, जैसे कि विटामिन सी, फाइबर इत्यादि होते हैं। हालाँकि लगभग सभी तरह की दालों में प्रोटीन की मात्रा होती है। उड़द की दाल में प्रोटीन अधिक होता है, लेकिन कई कारणों से इस दाल के अधिक मात्रा में ना खाने की सलाह दी जाती है। हालाँकि कभी-कभी आप इस दाल को अपने डाइट में शामिल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हेल्दी दालों की बात की जाए तो मसूर और मूंग की दाल आपके लिए अधिक फ़ायदेमंद होती है, क्योंकि इन दालों में हाई प्रोटीन के साथ-साथ कैलोरी की मात्रा भी कम होती है, जो स्वास्थ्य के लिए बेहतर विकल्प है। तो ध्यान रहे, लगभग सभी तरह की दालों में प्रोटीन होता है। इस दालों के सेवन से आपके शरीर में प्रोटीन की कमी पूरी की जा सकती है। वहीं अगर आप पहले से किसी डॉक्टर से, अगर आप किसी विशेष परिस्थिति से जूझ रहे हैं तो आप अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें एक बार। ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।